Hello friends, guru ji classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Bryophytes. दोस्तों, जो Bryophytes होते हैं वो एम्फीबियंस होते हैं ऑफ प्लांट किंगडम। एम्फीबियंस का मतलब है कि ये ज़मीन पर और पानी दोनों जगहों पे रहते हैं। कैसे रहते हैं दोस्तों? जो Bryophytes होते हैं वो लैंड प्लांट्स होते हैं, मतलब ये ज़मीन पे रहते हैं, लेकिन फर्टिलाइजेशन के लिए इनको पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो कैसे हो गए ये? एम्फीबियंस हो गए, ठीक है ना। दोस्तों, इनकी जो प्लांट बॉडी होती है वो थैलस के फॉर्म में होती है या तो फिर लीफी शूट होती है, मतलब इसमें ट्रू लीव्स नहीं होंगी लेकिन लीफ की तरह स्ट्रक्चर होता है। दोस्तों, इसमें ट्रू लीफ और रूट नहीं पाई जाती हैं। लीफ रूट की जगह पे यहाँ पे होते हैं राइजॉइड्स, ठीक है। ट्रू लीव्स नहीं, ट्रू रूट्स नहीं होती यहाँ पे हैं, और रूट की जगह पे यहाँ पे राइजॉइड्स प्रेजेंट होते हैं जो कि एब्जॉर्प्शन का काम करते हैं, रूट का काम करते हैं, ठीक है ना। दोस्तों, अगर ये थैलस के फॉर्म में है तो इनकी जो प्लांट बॉडी होती है वो डॉर्स डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होती है, मतलब इसमें एक डॉर्सल सरफेस होगा और एक वेंट्रल सरफेस होगा। देखो, ये एक अपर सरफेस है और ये एक आपका लोअर सरफेस है, ठीक है। दोस्तों, इसमें जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो एंथ्रीडिया होते हैं या फिर आर्किगोनिया होते हैं, ठीक है। या तो एंथ्रीडिया होंगे, अगर मेल सेक्स ऑर्गन है तो क्या होगा? मेल अगर सेक्स ऑर्गन है तो क्या बोलेंगे उसको? एंथ्रीडिया बोलेंगे। और अगर फीमेल सेक्स ऑर्गन है तो क्या बोलेंगे उसको? आर्किगोनिया बोलेंगे, ठीक है। एंथ्रीडिया के अंदर एंथेरोजॉइड्स या कह सकते हैं आप स्पर्म का फॉर्मेशन होता है। इसके जो स्पर्म्स होते हैं वो बाई फ्लैजिलेट होते हैं, उसमें कैसे होंगे? दो फ्लैजिला प्रेजेंट होंगे, ठीक है, यानी कि वो मोटाइल होंगे। और जो आर्किगोनिया होता है उसके अंदर आपका एग का फॉर्मेशन होता है। दोस्तों, अगर हम बात करें थैलस स्ट्रक्चर की तो ये आपका टिपिकल मार्केंसिया का थैलस स्ट्रक्चर है। इसमें आपका ये अपर सरफेस है और लोअर सरफेस है। दोस्तों, इसमें अपर सरफेस में एक खास चीज़ प्रेजेंट होती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? जीमा कप बोलते हैं, ठीक है, जेमा कप बोलते हैं। और उसमें जेमी प्रोड्यूस होते हैं जो कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, जेमा, ठीक है। दोस्तों, इसके वेंट्रल सरफेस पे राइजॉइड्स प्रेजेंट होते हैं और स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। दोस्तों, मैंने क्या बताया था यहाँ पे ट्रू लीफ, ट्रू रूट्स तो यहाँ पे होती नहीं है, तो रूट लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं राइजॉइड्स बोलते हैं। दोस्तों, ये राइजॉइड दो प्रकार के होते हैं, या तो ये स्मूथ वॉल्ड होंगे, ठीक है ना, और या तो ये ट्यूबरकुलेट होंगे, मतलब इसमें उभार प्रेजेंट होंगे। ठीक है, या तो ये स्मूथ वॉल्ड होंगे या तो ये ट्यूबरकुलेट होंगे। ठीक है, जो राइजॉइड्स होंगे वो यूनिसेलुलर होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं और या तो ये स्मूथ वॉल्ड होंगे या तो ये ट्यूबरकुलेट होंगे। दोस्तों जो स्केल्स होते हैं, स्केल्स या तो लेग्यूलेट होते हैं, कैसे होंगे? लेग्यूलेट होंगे या तो ये एपेंडिकुलेट होंगे, या तो ये लेग्यूलेट होंगे या तो ये एपेंडिकुलेट होंगे। तो राइजॉइड्स दो टाइप के, स्मूथ वॉल्ड, ट्यूबरकुलेट, और स्केल्स भी इसमें दो प्रकार के, लेग्यूलेट और एपेंडिकुलेट। ये आपके राइजॉइड्स हैं और ये जो ब्लैक कलर के हैं वो आपके स्केल्स हैं, ये प्रोटेक्शन का काम करते हैं। दोस्तों अगर हम लीफी शूट की बात करें तो उसमें आपका एग्जांपल है फ्यूनेरिया, उसकी हम लोग लाइफ साइकिल अभी देखते हैं। ठीक है, इसमें कुछ एक आधे और कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जैसे कि इसमें क्लोरोफिल ए और बी प्रेजेंट होता है। अगर प्लांट है तो सेल वॉल तो प्रेजेंट ही होगा। ठीक है, रिजर्व फूड इसमें स्टार्च होता है, फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सारे इसके कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स हैं। दोस्तों इनकी लाइफ साइकिल में दो स्टेजेस आती हैं, एक होती है गैमीटोफिटिक स्टेज, एक होती है स्पोरोफिटिक स्टेज। क्या होती है? गैमीटोफिटिक स्टेज, जो कि आपकी क्या होती है? हेप्लॉयड होती है, हेप्लॉयड। और स्पोरोफिटिक क्या होगी? डिप्लॉयड होगी। ठीक है, हेप्लॉयड फेज और डिप्लॉयड फेज होती है। देखते हैं इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, कैसी कैसे कैसे इसमें हेप्लॉयड और डिप्लॉयड फेज एक दूसरे के बाद में आती हैं। दोस्तों ये आपका फ्यूनेरिया का Gametophyte है, जो कि एक लीफी शूट है। यहाँ पे ट्रू लीफ नहीं होंगी, लेकिन क्या है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं और राइजॉइड्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है दोस्तों, एक चीज़ और होती है कि यहाँ पे जाइलम फ्लोएम भी प्रेजेंट नहीं होता है, तो कंडक्शन का काम यहाँ पे जनरली कैपिलरी एक्शन के थ्रू होता है। जाइलम फ्लोएम यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होता है। कुछ हायर जो Bryophytes हैं वहाँ पे जाइलम या phloem like conducting structures present होते हैं, तो ये आप ध्यान रखिएगा। ट्रू जाइलम फ्लोएम की बात करेंगे अगर हम, तो आपकी शुरुआत होती है टेरिडोफाइटा से। ब्रायोफाइट में आपका ट्रू जाइलम फ्लोएम नहीं होता है। ठीक है ट्रू रूट नहीं है, ट्रू लीव्स नहीं है, ट्रू जाइलम फ्लोएम नहीं है, कुछ भी यहाँ पे क्या है, ट्रू नहीं है, सब कुछ लीफ लाइक है, रूट लाइक है, जाइलम लाइक है, फ्लोएम लाइक है, मतलब सब कुछ उसके तरीके से है, क्योंकि अभी इनकी शुरुआत हो रही है पानी से ज़मीन पे आने की, ठीक है, इसलिए सब कुछ इसमें ट्रू नहीं है। दोस्तों ये आपका Gametophyte है, कैसा होगा, ये आपका हेप्लॉयड होगा। इसमें क्रोमोसोम नंबर कैसे होंगे, हेप्लॉयड होंगे, ठीक है। दोस्तों इसमें एंथ्रीडिया और आर्किगोनिया जो मैंने बताया था अभी, female sex organ, sorry male sex organ antheridia और female sex organ archegonia present होते हैं, ठीक है। ये आपका क्या है, एंथ्रीडिया है, लिखा हुआ यहाँ पे है, ठीक है, एंथ्रीडिया है और आर्किगोनिया है। दोस्तों एंथ्रीडिया के अंदर आ, आपका स्पर्म्स प्रोड्यूस होते हैं और ये कैसे होते हैं, आपका ये बाई फ्लैजेलेट होते हैं, इसमें दो फ्लैजेला प्रेजेंट होंगे और ये मोटाइल होते हैं, मतलब पानी में चल सकते हैं, तैर सकते हैं। और ये आपका एग है। जब फर्टिलाइजेशन होगा, फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होगा, पानी की प्रेजेंस में होगा। फर्टिलाइजेशन होगा तो क्या बनेगा, एम्ब्रियो बनेगा, ठीक है। और दोस्तों ये एम्ब्रियो कैसा होगा, ये टू एन होगा, डिप्लॉयड होगा, ठीक है। ये आपका हेप्लॉयड, ये आपका हेप्लॉयड, ये आपका हेप्लॉयड, ये हेप्लॉयड, ये हेप्लॉयड, और जब एम्ब्रियो बनेगा तो आपका वो डिप्लॉयड होगा, ठीक है, द्विगुणित होगा। दोस्तों एम्ब्रियो जो होता है वो गैमेटोफिटिक प्लांट पे ही होता है और ये बनाता है Sporophyte. Gametophyte कैसा था, ये एन था, हेप्लॉयड था, और जो Sporophyte होगा वो कैसा होगा, वो टू एन होगा। भाई आधे क्रोमोसोम यहाँ से आए, आधे यहाँ से आए, तो क्या हो गया, दुगने हो गए, टू एक्स हो गया। एन यहाँ से आए, एन यहाँ से आए, तो क्या हो गया, टू एन हो गया। दोस्तों इसका जो Sporophyte होता है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। कौन कौन से तीन पार्ट्स हैं, फूट जहाँ से ये अटैच है, ठीक है, सीटा जो इसका रोके हुए है सीटा, और ये आपका क्या है, कैप्सूल है, कैप्सूल है। जैसे कोई भी अंतरिक्ष यान जब होता है, जब जाता है वो, तो उसमें भी कैप्सूल लगा होता आगे है, जिसमें लोग बैठते हैं या एस्ट्रोनॉट्स इसमें बैठते हैं, और पीछे सारा उसमें मटेरियल जो आपका पेट्रोलियम या जो भी उसमें मटेरियल यूज़ होता है वो भरा रहता है। तो क्या यहाँ पे फूट है, तो फूट क्या करेगा, एब्जॉर्प्शन करेगा Gametophyte से। दोस्तों इसका जो Sporophyte होता है वो कैसा होता है, स्वपोषी होगा या परपोषी होगा?
ये आपका हेटेरो हेटेरोट्रॉफिक आपका होता है या पैरासिटिक होता है, कह सकते हो इसको, पैरासिटिक होता है पार्शियली, ठीक है। इसका जो Sporophyte होता है वो Gametophyte पे डिपेंडेंट होता है न्यूट्रिशन के लिए, ठीक है ना, सपोर्ट के लिए। भाई खुद की इसकी कोई इंडिविजुअलिटी नहीं है, कहाँ पे प्रेजेंट है ये, Gametophyte पे ही प्रेजेंट है, तो इसको सपोर्ट भी चाहिए, इसको न्यूट्रिशन भी चाहिए, ठीक है। तो ये पार्शियली पैरासाइट होता है इसके Gametophyte पे। तीन पार्ट्स इसके होंगे, फूट, सीटा और कैप्सूल। फूट वो पार्ट है जहाँ से ये Gametophyte से जुड़ा होगा, सीटा इसका इलोंगेटेड पार्ट होता है, और कैप्सूल जहाँ पे बाद में स्पोर्स बनेंगे, इसका फर्टाइल पार्ट है कह सकते हो। तो शुरुआत हमने की थी हेप्लॉयड से, Gametophyte से, ठीक है। एंथ्रीडिया थे वहाँ पे, आर्किगोनिया थे, एंथेरोजॉइड्स या स्पर्म बना, एग बना, फर्टिलाइजेशन हुआ, एम्ब्रियो बना, ठीक है, जाइगोट बनेगा, फिर एम्ब्रियो बनेगा, एम्ब्रियो के बाद में आपका Sporophyte बना, और वहाँ पे क्या होता है, कैप्सूल होता है। अब दोस्तों अगर ये डिप्लॉयड है तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे मियोसिस होता है, और मियोसिस के थ्रू यहाँ पे क्या बनते हैं, स्पोर्स बनते हैं, और ये स्पोर्स एक तरीके के होते हैं, तो इनको हम क्या बोलेंगे, होमोस्पोरस। क्या बोलेंगे इनको हम, होमोस्पोरस। ये स्पोर्स एक तरीके के होते हैं तो इनको हम बोलेंगे होमोस्पोरस। ये स्पोर्स लिबरेट होंगे यहाँ से जाकर के आ, हवा के थ्रू या पानी के थ्रू जैसे भी जाएंगे, और जाने के बाद से नया Gametophyte बनाएंगे। तो दोस्तों अगर देखो यहाँ पर तो पूरे लाइफ साइकिल में सारा फेज क्या है, हेप्लॉयड है, केवल दो फेज छोड़ करके, जो आपका एम्ब्रियो है और जो आपका ये Sporophyte है, ठीक है। ये दोनों फेज कैसे हैं, डिप्लॉयड हैं, बाकी सारे फेज कैसे हैं, हेप्लॉयड हैं। तो जो इसका Gametophyte होता है और क्या होगा, डोमिनेंट होगा। Gametophyte फेज या जो हेप्लॉयड फेज है वो कैसी होगी, डोमिनेट करेगी वो किस पे, डिप्लॉयड फेज पे या स्पोरोफिटिक फेज पे। आ, दोस्तों इसमें आ, एक चीज़ और रह गई थी, हम्म, ठीक है, जो आपका Gametophyte होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, गैमीटोफोर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, गैमीटोफोर बोलते हैं, गैमीटोफोर बोलते हैं, ठीक है। उसी के ऊपर आपका ये एंथ्रीडिया और आर्किगोनिया डेवलप करते हैं। तो दोस्तों ये था आपका Bryophytes के बारे में, उसके कुछ General Characteristics जैसे एम्फीबियंस होते हैं ये, ठीक है, थैलस होती है इनकी प्लांट बॉडी है, रूट रूट और लीफ इसमें ट्रू रूट ट्रू लीफ नहीं होती हैं, ठीक है, राइजॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, और स्केल लीफ या कह सकते हो कि लीफी स्ट्रक्चर होता है, इसमें एंथ्रीडिया और आर्किगोनिया प्रेजेंट होते हैं, जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है, कंडक्शन के लिए। और इसमें क्लोरोफिल ए और बी प्रेजेंट होता है, पायरिनॉइड्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे इसके क्या हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट अगर आपको याद रखना है तो आप याद रखिए कि ये एम्फीबियंस होते हैं, ये रहते ज़मीन पे हैं, ठीक है, लेकिन इनको, अ, फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। दोस्तों ये था आपका ब्रायोफाइट के बारे में। अगर ये आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.